नमस्ते। हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हमने सभी व्यंजन सीखे। व्यंजन क से लेके व्यंजन श्र तक सीखा। अब हम व्यंजन क से व्यंजन श्र तक के सभी व्यंजनों का पुनरावर्तन करेंगे। व्यंजन क टू व्यंजन श्र। क से धीमी कछुए की चाल, चलता अपना घर संभाल। ख से देखो खरगोश प्यारा, भागने में है सबसे न्यारा। ग से गाजर लाल लाल, आंखों के लिए है कमाल। घ से हमारा सुंदर घर, रहते इसमें सब मिलकर। अंग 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 से खाली, बच्चों बजाओ ताली। च से चिड़िया दाना चुगते, दाना किसान के खेत में उगते। छ से छम छम बारिश आई, छाता लेकर शालू आई। ज से जल सब है पीते, जल ही जीवन है जीते। लाल किले पर झंडा फहराया, पंद्रह अगस्त का दिन जब आया। य य य से खाली, बच्चों बजाओ ताली। ट से होता लाल टमाटर, लाल रंग होता है सुंदर। ठ से ठक ठक करे ठठेरा, बर्तन ठीक करे वो मेरा। ड से देखो गोल डिब्बा, डिब्बे में रखा है मुरब्बा। ढक कर रखो खाना पानी, खुले में होती है बीमारी। अण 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 से खाली, बच्चों बजाओ ताली। त से ये तलवार बड़ी, रक्षा के लिए तैयार खड़ी। थ से यह है थैला भारी, सब्जी लाए कितनी सारी। दादा दादी आए हैं, मिठाई खिलौने लाए हैं। ध से धनुष कितना बड़ा, राम जी को तोड़ना पड़ा। न से होता नल, इसे खोल कर पीते जल। प से पतंग आकाश में उड़ी, इसकी है उड़ान बड़ी। फ से फल होते गुणकारी, अनेक फायदे अति उपकारी। ब से बच्चे प्यारे प्यारे, खेल खेलते न्यारे न्यारे। भ से मेरा प्यारा भाई, कभी खेले कभी लड़ाई। म से मेरी माँ की माला, मोती बिखरे टूट गई माला।
य से यान उड़ाए सैनिक, दुश्मन को मार भगाए सैनिक। राजा रानी रथ पर सवार, चढ़कर मिलता सुख अपार। ल से लड्डू लड़की खाए, लड्डू खाकर खुशियां मनाए। व से होता वृक्ष बड़ा, जाने कब से है ये खड़ा। श से ठंडा ठंडा शरबत, गर्मी में ये देता राहत। श से षटभुज बन जाता है, छह कोण षटकोण कहलाता है। स से सांप सीढ़ी का खेल, खेल खेल में होता मेल। ह से हमने किया हवन, सबका मन हुआ पावन। यह है क्षत्रिय राजा बलवीर, राणा प्रताप थे बड़े ही महावीर। त्र से बन जाए त्रिभुज नवीन, जब रेखाएं मिल जाए तीन। ज्ञ से ज्ञानी देता ज्ञान, हम देते हैं उनको मान। और ये आखिरी वाला है व्यंजन श्र, श्र से श्रम। अब हम सीखेंगे सभी व्यंजन पढ़ते कैसे हैं और उसे एक के बाद एक याद कैसे रखते हैं। क ख ग घ अंग, च छ ज झ य, ट ठ ड ढ ण, त थ द ध न, प फ ब भ म, य र ल व, शलगम का श, षटकोण का श, सांप का स, ह, क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। Now it's writing time. We will practice writing Vyanjan Ka to Shra in our Hindi notebook. On the next page, first we will write today's date 29.10.20. In the first line we will write Ka to Shra, that is the heading, and then we will start writing Vyanjan Ka to Vyanjan Shra. जैसे आपको ये चित्र में दिखाई दे रहा है वैसे आप व्यंजन क से व्यंजन श्र तक अपनी हिंदी की नोटबुक में लिखोगे। नेक्स्ट लाइन में आप क वर्ग के सभी व्यंजन लिखोगे, क ख ग घ अंग। उसके बाद में आप च वर्ग के पांचों व्यंजन लिखोगे, च छ ज झ य। उसके बाद में ट वर्ग, ट ठ ड ढ अण। बाद में आएगा त वर्ग के पांचों व्यंजन, त थ द ध न। उसके बाद में दूसरी लाइन में प फ ब भ म। नेक्स्ट लाइन में य र ल व।
उसके बाद में शलगम का श, षटकोण का श, सांप का स, ह और लास्ट लाइन में क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। मुझे आशा है बच्चों, आपको व्यंजन क से व्यंजन श्र तक के सभी व्यंजन एक साथ में बोलते कैसे हैं और लिखते कैसे हैं, वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।